बिहार शिक्षक बहाली 2019 को लेकर बड़ी खबर आ रही है। खबर इतिहास और भूगोल की अनिवार्यता खत्म करने संबंधित है। पिछले दिनों हमने यूट्यूब के माध्यम से आपको बताया था कि शिक्षक बहाली में इतिहास और भूगोल की अनिवार्यता खत्म हो सकती है और इसके लिए इंतज़ार कीजिए। और आज ये खबर सामने आ रही है कि इतिहास और भूगोल की अनिवार्यता बिहार सरकार द्वारा फिर से शिथिल कर दी गई है। इस खबर से उन अभ्यर्थियों को राहत मिलेगी जो इतिहास और भूगोल के कारण बिहार शिक्षा बहाली में भाग लेने से डर रहे थे कि उनकी बहाली संभव नहीं है। पर अब शिक्षा विभाग ने यह साफ कर दिया है कि इतिहास और भूगोल नहीं होने पर भी आप बिहार शिक्षक बहाली में भाग ले पाएंगे। और Siksha sudhar rojgar ने पहले ही आपको इसकी आशंका जताई थी कि ऐसा हो सकता है। अब आप पूरी खबर सुनिए। शिक्षा विभाग ने मध्य विद्यालय में शिक्षकों के नियोजन में कला विषय में भूगोल और इतिहास की अनिवार्यता खत्म कर दी है। विभाग ने यह अहम फैसला मंगलवार को लिया। 2019 के नियोजन में शिक्षा विभाग की तरफ से दी गई यह शिथिलता प्रभावी होगी। इस फैसले के बाद अब मध्य विद्यालय के नियोजन में आवेदन के लिए आर्ट और कॉमर्स दोनों के स्नातक विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं। शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव ने इस संबंध में निर्णय लेने के लिए पिछले दिनों उच्च स्तरीय कमेटी की बैठक भी की थी और अब ये साफ हो गया है कि बिहार में अगर इतिहास और भूगोल आपका सब्जेक्ट ना भी हो फिर भी आप शिक्षक बहाली में भाग ले सकते हैं। अगली खबर, छठे चरण में शिक्षक नियोजन के लिए आवेदन 27 से आवेदन लेने की बात कही जा रही है 27 से, पर इससे जुड़ी एक और खबर है जो आपको देखना चाहिए। एक हफ्ते बढ़ेगा नियोजन का शेड्यूल। नियोजन के शेड्यूल को भी बढ़ाने की बात विभिन्न अखबारों की सुर्खियां हैं, क्योंकि अभी तक रोस्टर तैयार नहीं हुआ है। ऐसे में शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारियों द्वारा जिला के अधिकारियों को फटकार लगाई गई है और पूछा गया है कि कार्य विलंब क्यों हो रहा है। ऐसे में जिला के अधिकारियों का कहना है कि शुक्रवार तक ये कार्य संभव हो पाएगा। ऐसे में ये भी कहा जा रहा है कि बहाली प्रक्रिया में विलंब संभव है और 26 अगस्त से और 27 अगस्त से जो बहाली प्रक्रिया शुरू करने की बात कही जा रही थी उसमें एक हफ्ते का और विलंब होगा। इस पर हम एक विस्तृत वीडियो आपको देंगे जिसमें आप सभी जानकारी पा सकेंगे। पर अभी की सबसे बड़ी खबर है कि शिक्षक नियोजन में भूगोल और इतिहास की अनिवार्यता खत्म की गई है। अब देखना ये होगा कि शिक्षा विभाग आगे और क्या-क्या कदम उठाता है, क्योंकि रोज़ नए फलसफे शिक्षा विभाग द्वारा जारी किए जा रहे हैं। अब शिक्षा विभाग 27 अगस्त से जो बहाली प्रक्रिया शुरू करने की बात जो कह रही है वो भी संभव नज़र नहीं आ रही, क्योंकि रोस्टर तैयार नहीं हुआ है और एक हफ्ता और विलंब लग सकता है, ये भी खबर है। विभिन्न खबरों को हम लेकर फिर से आपके सामने हाजिर होंगे और आपको सही और सटीक जानकारी देने की पूरी कोशिश करेंगे। Siksha sudhar rojgar हर कदम आपके साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।